हेलो स्टूडेंट, आपने देखना शुरू कर दिया है Skill Direction. आज हम PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। ये नेक द्वारा एक ग्रेड इन मिला हुआ है स्टेट University को, उसी के बारे में हम बताएंगे। ये बहुत ही अच्छी University है जहाँ पे फुल टाइम और पार्ट टाइम और एक्सटर्नल ऑन कैंपस प्रोग्राम के लिए 2023-24 के लिए PhD notification जारी हुआ है, तो उसी के बारे में हम बताएंगे। तो देखिए इसमें कौन कौन से प्रोग्राम में निकला हुआ है। तो देखिए आर्ट्स में है आपको इंग्लिश है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, इकोनॉमिक्स है, सोशोलॉजी है, सोशल वर्क है, कॉमर्स है, पॉपुलेशन स्टडी है, बिजनेस है, एडमिनिस्ट्रेशन, रूरल डेवलपमेंट है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस है और फिलोसफी है। साइंस में सब्जेक्ट में है आपका mathematics, statistics, physics, chemistry, botany, zoology, bioinformatics, microbiology, geology, applied geology, geo informatics, biochemistry है, बायोटेक्नोलॉजी है, computer science, computer application, sport है, बायोकेमिक्स है, एक्सरसाइज फिलोसफी है, स्पोर्ट है, न्यूट्रिशन है, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी है, स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग है। और मैरीन साइंस में है आपको मैरीन बायोटेक्नोलॉजी है, मैरीन माइक्रोबायोलॉजी है, मैरीन फूड एंड टेक्नोलॉजी है, मैरीन बायोलॉजी एंड ओशियनग्राफी है, कोस्टल एग्रीकल्चर है, ओशियन साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। और इंडियन लैंग्वेज में है आपको Tamil Hindi and linguistic में है। और आपका इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में है chemical engineering and biotechnology, chemical engineering, food technology, chemical engineering, industrial safety, civil engineering and civil structure engineering, computer science and engineering, electronical and electronics engineering, electronics and communication engineering, electronics and instrumentation engineering, information technology, mechanical engineering, manufacturing engineering and pharmacy. Education में है आपका एजुकेशन है, साइकोलॉजी है, फिजिकल एजुकेशन है और फाइन आर्ट्स है, म्यूजिक एंड डांस है। और एग्रीकल्चर में है एग्रोमी है, एंटोमोलॉजी है, प्लांट है, पैथोलॉजी है, एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन एजुकेशन है, जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग है इसमें है। और limited candidate will be considered for registered, university reserve all right of यहाँ पे रखी हुए है। अप्लाई करने के लिए देख लीजिए एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे स्टेट University है तो यहाँ पे ज़्यादा है तो आपको 1500 रुपया देना पड़ेगा। यहाँ पे किस कैटेगरी के लिए नहीं दिया है कितना लगेगा, लेकिन 1500 रुपया लगेगा यहाँ पे। और ऑनलाइन अप्लाई करना है यहाँ पे, candidate should register through the online application mode में आपको अप्लाई करना होगा फ़ी को। और डेट जो है, इंपॉर्टेंट डेट जो है वो आपको 20 सितंबर से शुरू हो गया है और 20 अक्टूबर तक रहेगा। Online application along with enclosure 27 तक आपको भेजना है। हार्ड कॉपी आपको 27 अक्टूबर तक भेज देना है। एंट्रेंस टेस्ट और बाद में आपको कब होगा एंट्रेंस टेस्ट और बाद में आपका नोटिफाई किया जाएगा। इसी University का जो एफिलिएटेड कॉलेज है उसमें भी Admission Notification जारी हुआ है, तो आप PhD program in affiliated college के, तो इसका भी आप देख सकते हैं। और इसका जो एप्लीकेशन फ़ी का टाइम है वो सेम है लगभग, और एप्लीकेशन फ़ी भी सेम है, 1500 रुपये आपको देना होगा, ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। और डेट भी सब सेम है, लेकिन ये एफिलिएटेड कॉलेज से भी यहाँ से आप PhD कर सकते हैं फुल टाइम और पार्ट टाइम। देखिए फुल टाइम पार्ट टाइम लिखा हुआ है। अब आपको University बता देते हैं ये कौन सी University है। ये है अन्नामलाई University है, ये एग्रीडेड आपसे बता ही दी है पूरा है। अन्नामलाई University है, ये बहुत ही अच्छी University है। कैंडिडेट को अप्लाई करने के बारे में दिया है यहाँ पे, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अन्नामलाई में स्टेट University है, रजिस्ट्रेशन अन्नामलाई University तमिलनाडु में यहाँ पे देख सकते हैं, तमिलनाडु की University स्टेट University है। तो यहाँ से आप PhD करिएगा तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। पर्टिकुलर अगर आप लैंग्वेज के हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं PhD। ये बहुत अच्छी University है, ग्रेडेड है। स्टेट University होने के बावजूद भी बहुत अच्छी University मानी जाती है। देखिए यहाँ पे रेगुलर के लिए और यहाँ पे एफिलिएटेड के लिए दोनों के लिए अलग अलग निकला हुआ है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने दिखा हुआ है यहाँ पे देख लीजिए, PhD university department faculty of arts science social science में लिखा है, और PhD in affiliated college, तो दोनों का निकला हुआ है। अब यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये रहा PhD से रिलेटेड अपडेट। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन जारी होता रहे आपके लिए। Thank you watching Skill Direction.